Hello students, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम M.Com semester first subject management information system का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर नंबर थ्री करने जा रहे हैं। जैसे कि आपको पता है कि हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज़ को स्टार्ट किया है, जो कि M.Com first semester subject management information system से रिलेटेड है। ठीक है, आज हम क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन और टू हमने ऑलरेडी किया है, उसकी प्लेलिस्ट बनी है, आप उसको चेकआउट कर सकते हैं, जिसमें हमने MIS को डिटेल में किया था और उसके फ्रेमवर्क को किया था। ठीक है, आज हम करेंगे feedback मैकेनिज्म को या फिर feedback सिस्टम को, जो कि मैनेजमेंट information system में होता है। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हमें कॉलेज एग्जाम्स में आता है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर ये आ जाए तो इसको कैसे अटैम्प्ट करना है और समझते हुए चलेंगे ताकि आपके अच्छे मार्क्स आ जाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो feedback क्या होता है बेसिकली, कह रहे जो feedback है ना, अगर हम मैनेजमेंट information system की बात करें, is like getting comment about how well और not well the system is working. मतलब कि लोगों से पूछना, जो उसके यूजर्स हैं उनसे पूछना कि कितनी अच्छी तरीके से या कितना अच्छे तरीके से नहीं ये काम कर रहा। ठीक है, कि मतलब कर भी रहा है, नहीं कर रहा है, जैसे सोचा था उस अकॉर्डिंग कर रहा है, नहीं कर रहा है। तो अगर ये कर रहे हैं ना, तो वो क्या कर रहे हैं, हम feedback ले रहे हैं। ठीक है, it is big like example देखें तो ये क्या है, जस्ट कि आप गेम खेल रहे हो और आपका फ्रेंड आपको बता रहा है कि हाँ भाई तू इतने अच्छे से खेल रहा है, ठीक है, या फिर ये ये तेरे अंदर कमियाँ हैं, ठीक है, तू इसको और ठीक कर ले तो और अच्छा कर सकता है। ठीक है, तो MIS में क्या करते हैं, जो पीपल है ना वो शेयर करते हैं अपने थॉट्स, अपने एक्सपीरियंसेस को, जो हेल्प करता है एक सिस्टम को और फर्दर बेटर बनाने में। ठीक है, अगर जो यूजर्स हैं जो उसको यूज़ कर रहे हैं उनसे feedback लिया जाएगा कि हाँ आपको क्या क्या दिक्कतें आ रही है, या फिर आपको कौन कौन सी चीज़ें अच्छी लग रही है, कौन कौन से फीचर अच्छे लग रहे हैं, या आपको क्या लगता है कि ये आ जाए तो इससे और अच्छा हो सकता है, तो वो सारा हम क्या है उनसे लेते हैं, उसको कहते हैं feedback. देखो दो टाइप के feedback होते हैं, positive feedback होता है, negative feedback होता है। ये दोनों का डिफरेंस ही हम इसमें करेंगे। बेसिकली यही आता है पेपर में कि नेगेटिव एंड positive feedback क्या होता है वो बताओ एंड उसका मीनिंग बताओ। ठीक है, तो क्या कह रहे हैं, positive feedback is like a thumb up. ठीक है, तो थंब अप करते हैं ना हम जब हमें कोई अच्छी चीज़ लगती है, तो positive feedback का मतलब क्या है, अगर लोग थंब अप कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है हमारा कि positive feedback है। ठीक है, उसमें सेइंग वो क्या बोलते हैं ये बहुत ही अच्छा है। ठीक है, पर अगर negative feedback मिल रहे हैं तो मतलब कि उसमें पॉइंट आउट किया जाएगा कि किस किस एरिया में क्या है हमको इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। ठीक है, it is like having a chat with your friend. आप क्या कहीं ना कहीं चैट कर रहे हो अपने फ्रेंड से मेक श्योर करने के लिए कि क्या सब कुछ ठीक है, नहीं है तो फिर कहाँ कहाँ हमें क्या है ठीक करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो ये था हमारा feedback क्या होता है मैनेजमेंट information system में। अब हम आ जाते हैं इसके डिफरेंस में। ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसका डिफरेंस करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे बेसिस ऑफ डिफरेंस है, यहाँ पे है positive feedback in MIS और यहाँ पे है negative feedback in MIS। तो सबसे पहले कह रहे हैं purpose. Positive feedback in MIS का क्या पर्पस होता है कि कहीं ना कहीं हमें क्या करना है, यहाँ पे ये देखना है कि हमारा जो MIS है वो कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है। ठीक है, negative feedback में हमें ये देखना होता है कि कौन कौन से एरिया ऑफ इंप्रूवमेंट है जहाँ पे हमें ज़रूरत है कि हम इंप्रूव करें। Then effect, effect क्या होता है, अगर positive feedback आएगा कि हाँ भाई MIS प्रॉपरली चल रहा है जैसा सोचा था, ठीक है, बहुत एफिशिएंट वे से चल रहा है, तो कहीं ना कहीं इससे मोटिवेट होते हैं यूजर्स भी एज वेल एज डेवलपर्स भी। बट नेगेटिव में अगर हम देखें तो यहाँ पे क्या होता है, इसमें ये बताते हैं कि कौन कौन से इशू आइडेंटिफाई किए गए हैं, कौन कौन सी शॉर्टकमिंग है और कहाँ कहाँ पे अटेंशन देने की ज़रूरत है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा टोन। टोन में क्या बोले कि यहाँ पे जो positive feedback होता है इसमें टोन कैसी होती है, इंकरेजिंग, ठीक है, अप्रिशिएट करते हैं इसमें। बट नेगेटिव में क्या होती है, कंस्ट्रक्टिव होती है कि मतलब और कंस्ट्रक्शन करो और ठीक करो। ठीक है, हाईलाइट करवाई जाती है यहाँ पे कि कौन कौन से एरिया जहाँ पे इंप्रूवमेंट करनी चाहिए।
एग्जाम्पल बोला है कि जैसे यहाँ पे बोला है new dashboard design in intuitive and user friendly, कह रहे हैं कि जो नया डैशबोर्ड डिज़ाइन किया है ना वो बहुत ही अच्छा यूज़र फ्रेंडली है। बट negative feedback में अगर देखें देयर आर डिलेज, कि डिलेज हो रहे हैं जनरेट करने में रिपोर्ट, ठीक है, तो उसमें ज़रूरत है कि यहाँ पे थोड़ा इंप्रूवमेंट किया जाए। देन फोकस, positive feedback में फोकस किया जाता है कि क्या क्या स्ट्रेंथ है, ठीक है, कौन कौन से सक्सेसफुल फीचर है हमारे MIS में। पर अगर negative feedback की बात करें तो ये हाईलाइट करता है कि ऐसी कौन कौन सी हमारी वीकनेस है और कहाँ कहाँ पे क्या है चीज़ें वेल नहीं परफॉर्म कर रही। देन इम्पैक्ट देखें यूज़र्स में क्या आता है, तो अगर हम यहाँ पे देखें positive वाले में तो क्या होता है, इम्पैक्ट इंक्रीज होती है यूज़र की सेटिस्फेक्शन, ठीक है, और उसकी इन्वॉल्वमेंट। बट अगर हम नेगेटिव में देखें तो कहीं ना कहीं यूज़र और डेवलपर क्या होता है, कहीं ना कहीं इश्यूज़ को फेस करते हैं और उनको क्या है आइडेंटिफाई करने के बाद उसको ठीक करते हैं। देन कम्युनिकेशन स्टाइल में इसमें अफर्मेटिव और सपोर्टिव होता है। अगर positive feedback की बात करें यहाँ पे क्या होता है, पॉइंट आउट करते हैं हम area of improvement but solution oriented approach होती है ये, ठीक है। नेक्स्ट इंकरेजमेंट, ऑब्वियसली बात है positive feedback आ रहा है तो इंकरेज होता है कि कॉन्टिन्यूशन रखो, इसी को कंटिन्यू रखो, ये बहुत अच्छा है। बट negative feedback में क्या होता है, इंकरेज करते हैं कि करेक्टिव एक्शंस लो ताकि इन्हांस हो सके हमारी MIS की परफॉर्मेंस, ठीक है। तो ये हमारा बेसिकली ईजी सा क्या था, डिफरेंस था जो आपको एग्जाम में आता है और आपको एज इट इज़ उतार के आना है, ठीक है। अब हम इसकी क्या है समरी देख लेते हैं और इसी के फिर हमारा क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। अंडरस्टैंडिंग एंड बैलेंसिंग बोथ, कह रहे हैं कि समझना और बैलेंस करना दोनों positive as well as negative feedback को बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ताकि देखो ऐसा नहीं है positive में ही ध्यान दो नेगेटिव में ना दो, और ऐसा नहीं है कि नेगेटिव में ही ध्यान दो positive को अप्रिशिएट ना करो, इंकरेज ना करो। देखो कॉन्टिन्यूस इंप्रूवमेंट करनी ना बहुत ज़रूरी होती है, ठीक है। और इफेक्टिव वो तभी होगी, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम तभी इफेक्टिव होगा जब उसमें कॉन्टिन्यूस क्या होती रहेगी, इंप्रूवमेंट होती रहेगी, ठीक है। तो कह रहे हैं जो positive feedback है उसको एक्नॉलेज करो कि हाँ भाई हमने अच्छा किया, पर जो negative feedback है वो आपको एक वैल्यूएबल इंसाइट दे रहा है कि हाँ भाई यहाँ यहाँ पे आपको इंप्रूवमेंट करनी है, तो वहाँ भी क्या है हमें इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन का आंसर। होप आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.